हेलो जी, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम और सत श्री अकाल। तो सबसे पहले आप सबसे भाई दिल से माफ़ी चाहता हूँ कि लास्ट वीडियो पे एक भी कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाया, क्यों भाई तबीयत ठीक नहीं थी यार, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। तो दोस्तों बात करते हैं जी आज की वीडियो की। भाई वीडियो इस प्रकार से कि आज हम बनाने जा रहे हैं जी भाई भाई एकदम Dhaba स्टाइल में भाई मटन करी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना, ठीक है जी। भाई कुकर लगा दिया जी, इसमें डाल रहा हूँ जी मैं तेल, ठीक है जी, करीब दस टेबल स्पून, बस ज़्यादा नहीं डालना इसमें, ठीक है जी। तो तेल को थोड़ा अभी गर्म होने को है। तो जी तेल जो है वो गर्म हो गया हुआ है जी, ठीक है। अब मैं करछी टिका रहा हूँ, ठीक है, ताकि मसाला कोई जले ना यार। तो मसाले ज़्यादा पड़ने नहीं है इसमें, करीब आधा चम्मच भाई हींग पड़नी है, हींग और चॉप किया हुआ भाई दो टेबल स्पून लहसुन और एक टेबल स्पून अदरक मैं डाल दूँ। तो मिला मिलू दो चंगी तरह से, बस केवल अब यही दो चीज़ें पड़नी है इसमें। तो जी मसाला जो है पक गया, मैं गैस का फ्लेम लो कर रहा हूँ। तो जी ये एक किलो मटन है जो आप देख ही रहे हो, बट मटन कौन सा है, चांप वाला, ठीक है, जो मोस्टली ढाबों में यूज किया जाता है, चांप वाला, ठीक है। ये मैं लेके आया हूँ जी एक किलो, ठीक है। तो अब ये डालना है, डालो जी सारे का सारा। तो जी गैस का फ्लेम हाई कर लो और इसे थोड़ा सा मिला मुलू लो चंगी तरह से। तो लगे हाथ भाई नमक भी डाल दो स्वाद अनुसार, ज़्यादा नहीं मिलाना क्योंकि नेक्स्ट प्रोसेस में भी हमको नमक मिलाने का है, ठीक है। तो जब करना क्या है, अब इस पर ढक्कन रखो, ढक्कन बंद नहीं करना कुकर का, केवल छः से सात मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पर रखिए ताकि जो मटन है वो अपना पानी रिलीज करे, ठीक है ना। तो बीच बीच में कच्ची चलाते भी रहना। तो दोस्तों छः सात मिनट हो गए जी, ओ मटन ने काफ़ी पानी रिलीज किया हुआ है, ठीक है ना। और जब ये रिलीज किया हुआ पानी है, इसको हाई फ्लेम पे ही ना भाई सुखा दो। तो दोस्तों काफ़ी हद तक पानी जो है हमने सुखा दिया जी। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ जी पानी, ठीक है जी, करीब डेढ़ गिलास। मैं ढक्कन बंद कर रहा हूं। मैं फिलहाल इसे तीन सीटियां दूंगा फुल फ्लेम पे और उसके बाद इसको दस मिनट पकाऊंगा लो फ्लेम पे, बट हमने इसे गलाना केवल अस्सी परसेंट ही है। तो दोस्तों प्रेशर सारा निकल गया जी। अब मुद्दा ये है कि मटन कितना हमारा गला है। आ भाई आ भाई इज्जत से आ, गला है या ओ ओ ये तो अस्सी से ऊपर गल गया यार, बट कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। अब करते हैं जी नेक्स्ट कार्रवाई। तो दोस्तों नेक्स्ट कार्रवाई इस प्रकार से जी कढ़ाई मैंने लगा दी है जी, इसमें डाल रहा हूँ जी मैं करीब पाँच से छह टेबल स्पून भाई मस्टर्ड तेल, ठीक है जी, ज़्यादा नहीं डालना, इसको गर्म होने को दो। तो दोस्तों भाई तेल जो है वो गर्म हो चुका हुआ है, ठीक है। मैं गैस का फ्लेम थोड़ा लो करने जा रहा हूँ। इसमें डाल रहा हूँ जी दस से बारह कलियां भाई लहसुन की, इतने सारे अदरक, ठीक है, कितना ही होगा यार, अब कितना ही बोलूँ मैं, होगा यार दो ग्राम तीन ग्राम, हाँ डाल दो। लगे हाथ डाल दो जी प्याज और लगे हाथ डाल दो जी टमाटर। इसे आप करीब छः से आठ मिनट तक भाई हाई फ्लेम पे पकाएंगे। लगे हाथ नमक भी डाल दो, ध्यान रहे नमक हमने मटन में पहले का मिलाया हुआ है उसी हिसाब से, ठीक है ना, तो जी मिला लो। तो दोस्तों भाई करीब आठ नौ मिनट हो गए जिसको पकते हुए मैं गैस का फ्लेम अब लो करने, लो नहीं कर रहा हूँ, बंद कर रहा हूँ और इसके ठंडे होने का वेट करूंगा मैं। तो दोस्तों भाई हल्का फुल्का ठंडा हो चुका है, ठीक है ना। इसका हमको करना क्या है, इसको हमको पेस्ट बनाने का है, इसको ग्राइंड करके पेस्ट बनाने का है। तो जी कर दो जी इसे ग्राइंड।
तो लो दोस्तों भाई ग्राइंड हो गया, पेस्ट बन गया। तो जी नेक्स्ट कार्रवाई इस प्रकार से जी, फिर तेल डाल दो, ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो टेबल स्पून बस, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं डालना हाँ। तो जी इसका गर्म होने का वेट करो। तो दोस्तों तेल गर्म हो चुका है जी, मैं करछी टिका रहा हूँ, पता क्यों, कि मसाला जल जुल ना जाए। इसमें डाल रहा हूँ जी मैं आधा चम्मच काली मिर्च, साबुत काली मिर्च, दो बड़ी इलायचियाँ, दो निक्की इलायचियाँ, एक चम्मच जीरा, एक दालचीनी। इसको इज्जत बाइज्जत भाई तेल में लेकर आओ और इसे आप पकाओ, ठीक है। ध्यान रहे मसाला जलना नहीं चाहिए वरना टेस्ट बर्बाद, ठीक है। अरे लौंग डालना तो भूल गए भाई, दो लौंग भी डाल दो साथ में लगे हाथ, ठीक है जी। भाई जी घुमा लो। तो जी सोंगी सोंगी खुशबू आना स्टार्ट हो चुकी है। मैं गैस का फ्लेम लो कर रहा हूँ, कच्ची फिर टिका रहा हूँ, ध्यान रहे चीज़ का, कच्ची फिर टिका रहा हूँ। इसमें डाल रहा हूँ जी मैं दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी यानी कि हल्दी। इसे भी इज्जत से इस तेल में लेके आओ भाई, ध्यान रहे तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए वरना जल सकता है मसाला, ठीक है। गैस का फ्लेम अभी लो ये फिलहाल के तौर पे है। तो जी इसे चंगी तरह से मिला मलू लो और इसे आप करीब आप पंद्रह से बीस सेकंड पका लीजिए इस मसाले को। तो जी मसाले अपने आप पक गए, मैं गैस का फ्लेम फटाफट लो कर रहा हूँ, वो पता ना भूल गया मैंने हाई किया था, ठीक है। तो इसमें ये पेस्ट डाल रहा हूँ सारे का सारा, और जो कुछ मसाला चिपका चिपका है वो भी डाल रहा हूँ जी पानी पूनी मिलाकर। तो जी मिला लो चंगी तरह से, चंगी तरह से मिला लो भाई। लगे हाथ डालेंगे जिसमें हम धनिया पाउडर भाई एक चम्मच, ठीक है, ज़्यादा नहीं मिलाना। तो जी मिला मिला लूँ चंगी तरह से। अब आप गैस का फ्लेम हाई करेंगे, ठीक है, और इसे करीब हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो जी पाँच मिनट हो गए जी पकते हुए। अब करना क्या है, करना कुछ नहीं है जी। अब इसमें हम भाई मटन शिफ्ट करेंगे और जो स्टॉक में वाटर पड़ा हुआ है मटन का वो भी हम चेक करेंगे कि हम वो कितना यूज करेंगे, ठीक है ना, वो फेंकना नहीं है, चेक करना है, ठीक है नहीं। तो जी इसे आप चंगी तरह से मिला मलू लो। तो जी अब हाई फ्लेम करके इसे करीब दो मिनट अब पका लो हाई फ्लेम पे। तो जी दो मिनट हो गए पकते हुए। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ जी स्टॉक वाटर, ठीक है। अब हम देखेंगे कि ग्रेवी हमें रखनी कितनी है। ये अब आप सब आप पे डिपेंड करता है कि आपको कितनी ग्रेवी इसमें रखनी है, ठीक है ना। जितना दिल करे उतना रखो, बट मसाले उसी हिसाब से डालना, फिर मसाले कम कुम नहीं होने चाहिए। तो हाई फ्लेम पे अब इसकी एक उबाल का वेट करो, क्योंकि इसमें हमें कुछ मसाले और डालने हैं। तो जी उबाल आ चुकी है, मैं इसमें डाल रहा हूँ जी दो हरी मिर्चा बीच में कट करके, एक चम्मच भाई जीरे का पाउडर, एक टेबल स्पून भाई किचन किंग का मसाला, तो आप गरम मसाला भी यूज कर सकते हो, ठीक है ना। तो जी मिला लो चंगी तरह से। तो जी ये सब मसाले मसूलों मिलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे जी अदरक के जूलियन। अब इसे आप लो फ्लेम कीजिए, इस पे ढक्कन रखिए करीब बीस मिनट के लिए, उसे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। तो लो दोस्तों भाई बीस मिनट हो गए। हम्म, क्या लग रहा है बाबा, क्या लग रहा है, ये कितना गला है, वही मक्खन है मक्खन। अब करना क्या है? करना कुछ नहीं जी। अब इसमें डलेगा जी अपना आखिरी मसाला, ठीक है जी। कौन सा? विरासती कसूरी मेथी भाई, क्रश करके चापे चापे पे, चापे चापे पे। तो जी मिला मलू लो, लो जी भाई बन के तैयार है। अब करते हैं जी इसे टेस्ट। तो लो दोस्तों भाई बन के तैयार हो गया जी अपना भाई ढाबा स्टाइल वाला Mutton Curry. भाई देखो यार भाई बताओ दिख कैसा रहा है, ये बच्चों के शोर को इग्नोर कर देना। बताओ दिख कैसा है, बताओ लग कैसा रहा है। हम्म, ये पीस देखो, पीस भाई कहाँ गया पीस? अब भाई पीस तू ही जा भाई, पीस। हम्म, ये जूलियन देखो, जूलियन होते हैं, क्या होते हैं जूलियन होते हैं? हाँ भाई देखो ये ग्रेवी देखो उसकी, हाँ है, है सही नहीं। और भाई साथ में और क्या लिया जी, साथ में लिए जी ये इम्प्रॉपर कटे हुए प्याज जो कि निक्के मोटे नहीं है। तो मुद्दा किसका है? मुद्दा की जो उसकी ग्रेवी है, जो हमने इतनी अच्छी ग्रेवी बनाई है भाई, वो टेस्ट में कैसी है? हाँ बड़ी मेहनत लगी है इसके ऊपर। आ भैया इज्जत से आ मेरे प्लेट में तू। देखो जी देखो कितनी गाढ़ी गाढ़ी, कौन कमबख्त बोलेगा कि इस पे प्याज पड़ा हुआ है या कोई टमाटर पड़ा हुआ है? बताओ कहीं दिख रहा है आपको? बताओ दिख रहा है कहीं? कहीं नहीं दिख रहा। इतना प्रॉपरली इसको मैंने ग्राइंड किया, मतलब मशीन ने ग्राइंड किया, मैंने कहा किया भैया। <laughs> तो आप इसका टेस्ट देखते हैं, टेस्ट कैसा है इसका। आए बल्कि ले देख के ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि कोई मसाला कोई हावी हो गया या कोई चीज़ भारी पड़ रही है जी ग्रेवी के टेस्ट में, बल्कि सब बराबर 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 चल रहे हैं। थोड़ा बताता हूँ मैं यार, थोड़ा समझना होता ना बारीकी से यार, समझ में आता? हम्म, हाँ भैया, हम्म हम्म, आहा, तीखापन बहुत कम हुआ। वो क्यों हुआ? और यार साबुत लाल मिर्च डालना भूल गया, साबुत लाल मिर्च ड्राई चिल्ली, हाँ वो डालना भूल गया, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च होती है वो तीखी तीखी होती है बट इतनी नहीं होती है, नॉर्मल रहती है। तो तीखापन जो है वो डिक्रीजिंग की ओर है, और जो थोड़ा मीठापन है वो इंक्रीजिंग की ओर से है। मीठापन क्यों है? क्योंकि प्याज ने मीठापन छोड़ा हुआ है। समझे मेरी बात को आप? बाकी बाकी और बताते हैं आपको विस्तार से। आहा, बाकी देखो आपने तो बटर चिकन बना के देखा ही हुआ है, है ना, ऑलमोस्ट वैसे ही है, बट मुद्दा कहाँ पर आता है जब खड़े मसाले पड़ते हैं जी, देसी मसाले पड़ते हैं, तो कोई क्रीम क्रूम नहीं, कोई सॉस सूस नहीं, कोई चीनी चूनी नहीं है ना, कहीं समझे ना, काजू पेस्ट नहीं पड़ता, तो वो चीज़ें तो हैं वो रेसिपी को चेंज कर देती हैं। बट इसमें ऐसा नहीं है, इसमें फ्लेवरफुल है भाई, मीट का मटन का फ्लेवर जो है वो ग्रेवी में आया हुआ है और मसालों का फ्लेवर है ले देख के। और मुद्दा किसका है? मुद्दा पीस का। आ भाई पीस चंगा जिहा पीस। आ हाँ भैया, तो भैया मुद्दा की टेस्ट कैसा है? ओए वो कितना प्यारा फ्लेवर है यार, रुको। हम्म, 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 हम्म। बहुत ही लजीज फ्लेवर है, बहुत ही प्यारा फ्लेवर है। बट मुद्दा ये है कि मुझे इसमें ना वो चीज़ क्लिक नहीं होती है जो एक नॉर्मली अपने देसी ढाबों में होती है, वैसा क्लिक नहीं हो रहा है यार। ये वैसा क्लिक हो रहा है जैसे हम रेस्टोरेंट्स वगैरह में खाते हैं, नहीं मेरी बात को आप, जहाँ पर दो पीस बड़े महंगे महंगे होते हैं, वैसा टेस्ट आ रहा है इसका, क्रीमी क्रीमी, जबकि क्रीम डाली ही नहीं हमने इसमें यार। तो बाकी ये जो जूलियन है ना, जूलियन ये अदरक के, वाकई में यार ये कितना अहम रोल अदा करती हैं इस रेसिपी में। हाँ हम्म, कितना प्यारा फ्लेवर देता है यार ये। ये आप ना जो मैंने डाले जूलियन, ये आप ऐड कर देना, ऐड नहीं मिक्स कर देना, आपका मीट खाओगे साथ में लग के क्या फ्लेवर देगा, जैसा अभी दिया मेरे को उसने फ्लेवर, बड़ा मज़ेदार फ्लेवर दिया। तो यार आपको आवाज़ में मेरी थोड़ी वो लगे मेरे को थोड़ा ठीक नहीं हूँ, काफ़ी दिन से ठीक नहीं हूँ यार, समझे मेरी बात आप। हम्म। तो ले दे के यार ना ये जबरानजा में आया, ना ये जाबर में आया, किसी में नहीं आया। ये 7.5 टू 7.7 लगा लो, इसी रेंज में आया, क्लिक नहीं हुआ उतना जो सोच रहा था, बट टेस्टी है। मैंने ये रेटिंग इसलिए कम दी है क्योंकि वो किंग के साथ खा के बताऊंगा मैं आपको कि मैंने रेटिंग इतनी कम क्यों दी इसे। मैं अब किंग को लेके आता हूँ इज्जत से। <laughs> तो लो जी, किंग की एंट्री हो चुकी है। हम्म, किंग तो आज बहुत प्यारा प्यारा खिला खिला दिख रहा है मेरे को। हाँ तो आओ भाई ग्रेवी। तो मैं आपसे ये कह रहा था कि ये जबरानजा क्यों नहीं आया, ये जाबर क्यों नहीं आया, तो इसकी रेटिंग मैंने इतनी कम क्यों रखी हुई है, ठीक है। तो जो सुनने के इच्छुक है वो सुन लीजिए पहले, खाने से पहले। हाँ वो भाई कैमरा मेरे पे लग गया इज्जत से। भाई रीज़न ये है, ये बहुत टेस्टी बना हुआ है, ये लजीज बना हुआ है, मज़ेदार बना हुआ है, एंजॉय करोगे जब आपके सब फैमिली मेम्बर्स इसे खाएंगे इज्जत से। बट मुद्दा ये हुआ है, जो टाइटल मैंने रखा हुआ है, जो मैंने कहा आपसे कि ये Dhaba स्टाइल है, ठीक है, मैंने ये भी नहीं कहा कि ये रेस्टोरेंट स्टाइल है, मैंने कहा Dhaba स्टाइल है। हाँ, तो इसमें मुझे वो ढाबे वाली चीज़ क्लिक नहीं हुई। झूठ क्यों बोलना आपसे यार, है ना। बट टाइटल तो रखना पड़ा, <laughs> अब Dhaba स्टाइल है, मैंने कोशिश वैसी की है पर वैसा नहीं बना, बट टेस्टी बहुत बना हुआ है। ये ट्राई करना, मुझे बताना, ये टेस्टी बहुत बना हुआ है। ये रीज़न है कि ये जबरानजा क्यों नहीं है। ये केवल मैंने अपने टाइटल की वजह से इसकी रेटिंग कम कर दी है, क्योंकि धोखा नहीं देना, धोखा नहीं बनता अपने व्यूअर्स को देना यार, ये रीज़न है।
हम्म देखो अब मैंने किंग खाया, किंग के साथ मैंने कुछ क्रीमी क्रीमी फ्लेवर टाइप आया मेरे को। मतलब कि जब मैं ढाबे पे खाता हूँ वहाँ पर वो चीज़ नहीं आती है। मैं आपको बता रहा हूँ बार बार कि रेस्टोरेंट में आता है, ढाबे में नहीं आता। जो फ्लेवर है वो काफ़ी हद तक ना मिठास की ओर गया हुआ है यार, ज़्यादा। अब वो गलती कहाँ पर है वो पता नहीं है, बट टेस्टी बहुत ही ज़्यादा है, बहुत टेस्टी है यार। हम्म हम्म भूल जाता हूँ। हम्म, हम्म, और यार मैंने भाई से कहा था भैया एक राइफल वाला पीस भी मेरे लिए छोड़ देना, रख देना, मतलब छोड़ नहीं रख देना। अब देखते हैं ज़रा राइफल का कोई पीस निकलेगा नहीं निकलेगा यार। आओ भैया आओ। ओए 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 ना यार खाली है। हाँ हाँ कारतूस ही नहीं इसके अंदर, राइफल के अंदर यार, क्या है, नहीं है पीस है यार, जाओ यार, धोखा हो गया <laughs> धोखा हो गया यार, चलो कोई नहीं। तो आओ भाई एक और बाइट बनती है और बताता हूँ मैं आपको विस्तार से। हम्म किंग के साथ भी अच्छा फ्लेवर देगा, हम्म पराठे के साथ भी फ्लेवर अच्छा देगा, तंदूरी रोटी के साथ भी फ्लेवर अच्छा देगा और फुल के साथ भी। भाई ट्राई ज़रूर करना, मेरे रेटिंग में नहीं जाना, रेटिंग का कुछ और रीज़न है, बट टेस्ट ज़रूर करना यार इस रेसिपी से, इस मेथड से यार। तो भाई अपने भाई बोलते रहते हैं भैया कुछ कमेंट भी शेयर किया करो। कमेंट क्या है जी, ताने होते ताने, बोलते हैं कि भाई बोलता बहुत है। मैं बोलता नहीं हूँ भाई साहब, मैं रिव्यू करता हूँ। रिव्यू बोलना अलग होता है, मैं आपसे यह हालचाल नहीं पूछ रहा हूँ, मैं केवल रिव्यू कर रहा हूँ कि जो मैंने बनाया हुआ है ये मैंने क्या बनाया हुआ है, अच्छा बनाया हुआ है, बेकार बनाया हुआ है, ये रिव्यू कहते हैं भाई साहब, ठीक है ना। मैं केवल ठूस के <laughs> एंजॉय नहीं करता, बोलता भी हूँ। तो भाई ये उनके लिए जवाब था यार, क्या क्या बोलते रहते लोग, समझ नहीं आता। हाँ हम्म भाई आपसे क्षमा चाहता हूँ, लास्ट वीडियो पे एक भी कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाया, एक का भी नहीं। तबीयत ठीक नहीं है, समझे मेरी बात आप, तबीयत ठीक नहीं है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आप सबसे, रियली सॉरी। हाँ तो दोस्तों भाई ये था जी Dhaba Style Mutton Curry, थोड़ी फ्लॉप हो गई बट टेस्टी बहुत है। आप ये ज़रूर ट्राई करना, मुझे बताना कि आपको कैसा लगा। तो अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye bye.